है रहे आग़ों ए आPac 있다 मेरी यूटूब चैनल में आज मैं आपके लिए लेक़्े हैं यह स्वेटर को डिजाइन इस डिजाइन को आप बच आ साफ स्वेटर में डाल सकते हैं चले अभिग सब्सक्राइन को बनाना सीखते हैं कि देखिए फैन्स मैंने कुछ फंदे डाल के रखें जो के 22 हैं और मेरी डिजाइन के फंदे 20 हैं दो मैने एक्स्टा लिये हैं और इसमें मैंने कुछ basic रो बना लिये हैं हमारा डिजाइन 10 के multiple में चलेगा फास्ट रो राइट साइड पहला फंदा उतारा धागा पीछे रहेगा पांच फंदे हम सीधे बना लेंगे एक दो तीन चार पार धागा आगे लेके आएंगे पांच फंदे उल्टे बनेंगे धागा पीछे करेंगे पांच फंदे सीधे धागा आगे करेंगे पांच फंदे उल्टे लास्ट वाला फंदा सीधे बना लेंगे सेकंड रो रॉंग साइड पहला फंदा उतार दिया धागा पीछे रहेगा जो फंदे हमने राइट साइड से उल्टे बनाए थे वो सीधे बनेंगे रॉंग साइड से एक दो तीन चार पांच धागा आगे लेके आएंगे पांच फंदे उल्टे बनाएंगे एक दो तीन चार पांच धागा पीछे करेंगे पांच फंदे सीधे धागा आगे करेंगे पांच फंदे उल्टे लास्ट वाला फंदा भी उल्टा ही बनाएंगे थार्ड रो राइट साइड पहला फंदा उतारा पांच फंदे सीधे बनाएंगे एक दो दागा के लिए केंगे पांच बंदे उल्टे दागा पीछे करेंगे पांच बंदे सीधे दागा पीछे करेंगे पांच बंदे उल्टे लास्ट बाला पंदे सीधे बना लिए रॉंग साइड फोर्ट रो पहला पंदे उतारा दागा पीछे करेंगे पांच बंदे सीधे बना लिए आपको ध्यान रखना है जो फंदे हमने राइट साइड से सीधे बनाएं वो रॉंग साइड में उल्टे और जो राइट साइड से उल्टे हैं वो रॉंग साइड में सीधे बनेंगे झाल झाल लास्ट वाला फंदा भी उल्टाई बना लेंगे राइट साइड आगे हम फिफ रो अब आपको ध्यान देना है और वीडियो को पूरा देखना है ताकि आपको समझ आजाए कि डिजाइन कैसे बना है अब हमने क्या करना है पहले हमने 5 फंदे सीधे बनाए थे अब हमने 4 फंदे सीधे बनाने एक दो तीन और चार जो लास्ट वाला पांच वा फंद है उसे अब धागा आगे करना है उल्टा बना लेना है और उसके बगल वाला उल्टा फंदा एक सीधा बना लेंगे धागा करेंगे चार फंदे उल्टे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे बनेंगे एक, दो, तीन, चार लास्ट वाला पांच वा फंदा जो सीधा है धागा आग करते उल्टा बनेगा धागा पिछे करेंगे एक उल्टा फंदा सीधा बना लेंगे फिर धागा आगे करेंगे चार फंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार और लास्ट वाला फंदा सीधा बनेगा पहला फंदा उतारा धागा पीछे करा चार फंदे सीधे बनेंगे एक, दो, तीन, चार और एक फंदा उल्टा बनेगा और एक सीधा बना धागा आगे करेंगे चार फंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार धागा पीछे करेंगे चार फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा फिर दागा आगे करेंगे चार फंदे उल्टे लास्ट वाला फंदा भी उल्टा बना लेंगे अब हम आगे राइट साइड सेवंध रोग आपको ध्यान से देखना है डिजाइन कैसे बन रहा है फिर ही आपको समझ में आएगा पहला फंदा उतारा अब पहले हमने क्या कर रहा था चार फंदे सीधे बनाए थे अब हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे एक दो तीन अब धागा करेंगे इस फंदे को उल्टा बना लेंगे अब दो फंदे उल्टे बनेंगे धागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे बनेंगे धागा आगे करेंगे तीन फंदे उल्टे एक, दो, ती धागा पीछे करेंगे तीन फंदे सीधे एक, दो, ती धागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे धागा आगे करेंगे तीन फंदे उल्टे लास्ट वाला फंदम सीधा बना लेंगे रॉंग साइट एड़ द्रोप पहला फंदम उतारा धागा पीछे करेंगे तीन फंदे सीधे धागा आगे करेंगे तीन फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे तीन फंदे सीधे धागा आगे करेंगे तीन फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे तीन फंदे सीधे धागा आगे करेंगे तीन फंदे उल्टे सॉरी दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे धागा आगे करेंगे तीन फंदे उल्टे बनेंगे लास्ट वारा फंदा भी उल्टाई बना लेंगे राइट साइट नाइन्ध रो पहला फंदा उतारा पहले हमने क्या गरा चार फंदे सीधे बने थे फिर उसके बाद तीन बने थे अब हमने क्या करना है दो फंदे सीधे बनाने एक दो अब तीन फंदे उल्टे बनेंगे एक दो तीन और तीन फंदे ही धागा पीछे करेंगे सीधे बनाएंगे दो तीन धागा आगे रखेंगे दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे धागा आगे करेंगे तीन फंदे उल्टे एक दो तीन धागा पीछे करेंगे तीन फंदे सीधे एक दो तीन धागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे एक दो लाश वाला फंदा सीधा बना लेंगे रॉंग साइड टैंट रो पहला फंदा उतारा धागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे बनेंगे धागा करेंगे दो फंदे उल्टे रॉंग साइड की रो हर बारी इसी तरह से बनेगे जो फंदे हम राइड साइड में उल्टे बनाएंगे वो रॉंग साइड में सीधे बनेंगे और जिन फंदों को हम राइड साइड में सीधा बनाएंगे वो रॉंग साइड में उल्टे बनेंगे मैं आपको इस बार दिखा रही हूं नेक्स टाइम से मैं आपको सीधे रॉंग साइड वाली रो नहीं दिखांगे इस तरह से हम ये रो कम्प्लीट कर लेंगे अब हम आगे राइड साइड इलेवन त्रो पहला फंदों उतारेंगे धागा पीछे करेंगे अब एक फंदा सीधा बनेगा और चार फंदे उल्टे बनेंगे एक दो तीन चार धागा पीछे करेंगे चार फंदे सीधे एक दो तीन चार धागा करेंगे एक फंदा उल्टा बनेगा धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा धागा आगे करेंगे चार फंदे उल्टे एक दागा पीछे करेंगे चार फंदे सीधे एक दो तीन चार धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा लास्ट वाला फंदा भी धागा पीछे करेंगे सीधा बनाएंगे एक दो तीन चार धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा लास्ट वाला कि राइड साइड आगे हम 13 रो पहला फंदा उतार लिया धागा आगे रहेगा यह लास्ट वाला एक फंदा जो सीधा बचावा है उसे फिर उल्टाई बना लेंगे एक दो तीन चार पांच फिर धागा पीछे करेंगे पांच फंदे सीधे एक दो तीन चार पांच धागा आगे करेंगे पांच फंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच और लास्ट वाला फंदा भी सीधा बना लेंगे रॉंग साइट, 14 रो, पांच फंदे उल्टे बनेंगे धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच धागा करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पांच धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच लास्ट वाला फंदा उल्टा बना लेंगे 14 रो बार बार रिपीट होंगी तो इस तरह से बनेगा मैं आपको सेम्पल वाला दिखा देती हूं उसमें समझा देती हूं कि कैसे बनेगा देखे फ्रेंस ध्यान से सुनिएगा मैं क्या बोल रही हूं जो हमारे सीधे फंदे हैं वो इधर से घटे घटे यहाँ पर उल्टे फंदे बन जाएंगे 5 और जो उल्टे फंदे हैं वो घटे घटे यहाँ तक यहाँ पर सीधे फंदे आ जाएंगे 5 पहले यहाँ पे एक उल्टा फंदा घटेगा फिर हम दो उल्टे बनाएंगे फिर तीन फिर चार फिर पाँच इसी तरह से उल्टेव में भी ऐसी फोगा पहले एक फंद हमने सीधे बनाया था फिर दो बने फिर तीन फिर चार फिर इस तरह से पांश फंदे सीधे बन गए इस तरह से हमारी चौदरों बार बार रिपीट होंगी तो इस तरह से हमारा डिजाइन बन जाएगा फैंस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करिए लाइक करिए शेयर करिए तैंक यू फैंस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में